तो हेलो नमस्ते दोस्तों, तो कैसे सब आप लोग? Welcome to my channel, this is Mehboob and you are watching Travel EV. तो हेलो दोस्तों, आप सब बढ़िया होंगे ऐसी उम्मीद करता हूँ दोस्तों मैं। और आज मैं कुछ इशू के बारे में बात करने वाला हूँ जो OLA ELECTRIC के कस्टमर फेस कर रहे हैं। जिन जिन लोगों को डिलीवर नहीं मिला है उनके उनका स्क्रीनशॉट के साथ आपको मैं ये वीडियो बताने वाला हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबको रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। आप मेरे चैनल को लाइक कर रहे हैं, मेरे व्यूज़ आ रहे हैं, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए। और जो कोई भी नया सब्सक्राइबर है, नया व्यूवर्स है, उनके उनको मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। और जो मेरे फ्रेंड का वीडियो था OLA ELECTRIC SCOOTER डिलीवरी के बारे में, अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन में जाके आप देख सकते हो। आ, उसमें क्या क्या प्रॉब्लम हुए थे वो भी आप उसमें जाके देख सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो ये कुछ स्क्रीनशॉट है विद कस्टमर्स जिनको डिलीवर नहीं मिला है, बहुत परेशान है कस्टमर्स, उनको डिस्पैच तो हो गया लेकिन उनका अभी तक गाड़ी नहीं मिला है। मैं स्क्रीनशॉट के साथ शेयर करना चाहता हूँ आपको दोस्तों। तो देखिए कस्टमर लिखते हैं कि 90% चार्ज होने के बावजूद 120 किलोमीटर शो कर रहा था। सिर्फ 13 किलोमीटर चलने के बाद उनका स्कूटर कम्प्लीटली स्टॉप हो जाता है। ऑलमोस्ट एक कार उनको पीछे से हिट करते करते वो बच जाते हैं। पूरा डिस्प्ले ब्लैकआउट हो जाता है, नो डिस्प्ले। और कस्टमर सपोर्ट को कॉल करने के बाद तीन घंटे लगते हैं व्हीकल को टो करके लेके जाने। ये कस्टमर कंप्लेंट कर रहे हैं कि अपना स्कूटर जो ये चला रहे थे वो थर्टीन किलोमीटर बाद अचानक से बंद हो जाता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, Ola को ज़रूर इस बारे में देखना चाहिए। और भी कुछ कस्टमर्स का प्रॉब्लम है वो भी आपको मैं शेयर करूँगा दोस्तों। तो ये कस्टमर का यहाँ पे प्रॉब्लम दिखा रहा है, Ola का लोगो आ रहा है और कंटिन्यू ब्लिंक हो रहा है लेकिन स्कूटर स्टार्ट नहीं हो रहा है। ऐसा भी एक प्रॉब्लम फेस करने में पड़ा है कस्टमर्स को। बहुत ही परेशान हो जाते हैं कस्टमर जब ऐसा कुछ होता है। और हम इतने पैसे दे के एक इलेक्ट्रिक व्हीकल परचेस करते हैं और उसके बाद में हमको ऐसा मिलता है तो बहुत ही दुख होता है दोस्तों। तो Ola को ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए और जिन जिन कस्टमर्स का प्रॉब्लम आ रहा है उनको सॉल्व करके देना चाहिए दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, ये एक कस्टमर है, इनका भी बैटरी ड्रॉप इशू आ रहा है। सिर्फ 11 दिन में ही बैटरी ड्रॉप इशू आ रहा है। और मैं आपको एक बात बता दूं दोस्तों, ये फर्स्ट बैच में जो जो लोगों को कस्टमर को डिलीवरी मिला है उनका ज़्यादातर प्रॉब्लम बैटरी का बहुत आ रहा है। तो Ola को इसमें देखना चाहिए दोस्तों, उनको ध्यान रखना चाहिए कि कस्टमर को डिलीवरी कर रहे हैं, फुली चेक डिले चेक करके आपको स्कूटर दें। और ये भी एक है दोस्तों पुणे का, इनका भी बैटरी प्रॉब्लम आ रहा था, Battery dead, इनका भी Battery dead इशू आ रहा था दोस्तों। ये पुणे के रहने वाले हैं तौसीफ़ शेख, इनका भी यही प्रॉब्लम आ रहा है बैटरी का दोस्तों। तो ओला को समझना चाहिए कि जब भी आप स्कूटर डिलीवरी करते हो तो ठीक से डिलीवरी करें, फुल चेक करें डिलीवरी। और ये एक बंदा है जिनका ओला पे लोगो आके रुक जाता है, गाड़ी जब स्टार्ट करते हैं तो लोगो पे आके रुक जाता है, आगे कुछ इंडिकेशन नहीं देता है। तो सर्विस टीम को उन्होंने कॉल किया था, अब इनका सोल्यूशन मिला है कि नहीं मुझे पता नहीं, लेकिन जो फर्स्ट बैच के जो कस्टमर्स हैं उनको बहुत सारी प्रॉब्लम फेसेस करने मिले हैं। तो ऐसा नहीं होना नहीं होना चाहिए दोस्तों। और ये एक कस्टमर है दोस्तों जिनका सस्पेंशन इशू और बहुत सारे बैटरी ड्रॉप के इशू भी इनको भी फेस करने मिले हैं दोस्तों। ये सब सारे मैं आपको स्क्रीनशॉट शेयर कर रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि ओला अच्छी गाड़ी तो अच्छी है लेकिन प्रॉब्लम भी इसमें आ रहे हैं। तो तो ओला को ये देखना चाहिए कि ठीक से वो गाड़ी चेक करके दें। और थोड़े लोगों का तो पेमेंट कैंसिल किया है, उनका तो अभी तक पेमेंट भी वापस नहीं आया दोस्तों। तो ओला को मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि जिन जिन लोगों का पेमेंट रिफ़ंड बाकी है उनका रिफ़ंड कर दो। इतना समय क्यों लग रहा है पता नहीं दोस्तों, पेमेंट का बहुत ही इशू आ रहा है। और जिन लोगों ने रिफ़ंड मांगा है उनका अभी तक रिफ़ंड नहीं मिला है, मोर देन वन मंथ हो गया उनको पेमेंट रिटर्न नहीं हुआ है दोस्तों। तो ओला को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिन जिन लोगों का रिफ़ंड मांगा है उनका रिफ़ंड कर दीजिए। अगर उनको गाड़ी नहीं चाहिए तो रिफ़ंड मांग रहे हैं तो उनका रिफ़ंड कर देना चाहिए। पता नहीं ओला में क्या हो रहा है, रिफ़ंड का इशू क्यों हो रहा है, वन वन मंथ हो गया लेकिन कस्टमर को अभी तक रिफ़ंड नहीं मिला है। और अगला जो स्क्रीनशॉट है दोस्तों, आप देख के हैरान हो जाएंगे कि ओला ने कस्टमर को मैसेज किया था का अभी थ्री वीक्स लगेंगे कि उनका स्कूटर डिलीवर करने के लिए। ये आज का ही मैसेज है दोस्तों। तो इनको मैसेज आया था कि मेल मेल आया था कि डिस्पैच हो गया लेकिन आपको अभी थ्री वीक्स लगेंगे इनको डिलीवरी होने के लिए। तो ये बहुत गलत बात है दोस्तों, जब डिस्पैच हो रहा है तो इतना लेट क्यों लग रहा है, ओला कहाँ पे गलत जा रहा है। मेरा लास्ट वीडियो मैं उसके बारे में बताया हूँ, आप जाके चेक कर सकते हो। जो ओला के थर्ड पार्टी जो ऑपरेटर्स है, जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन आरटीओ का ये संभाल रहे हैं, बहुत ही बहुत ही लेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे ओला को प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, कस्टमर को प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। कस्टमर जब पेमेंट करता है तो उनको जल्द से जल्द गाड़ी मिलना चाहिए। अगर आपको गाड़ी देने के लिए नहीं हो रहा है तो आप डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर ओपन कीजिए जहाँ पे कस्टमर जाके खुद से गाड़ी परचेस कर सके, टेस्ट राइड ले सके। और टेस्ट राइड भी बिल्कुल ही ना के बराबर हो चुका है। ओला अभी तक टेस्ट ड्राइव देने में सभी कंट्री में देने में नाकाम रहा है और टेस्ट ड्राइव अभी तक बहुत ही लोगों को मिला नहीं है। और जो लोग पेमेंट करके वेट करें उनको स्कूटर भी मिलेगा। ट्वेंटी एट फरवरी ऐसा मेल आने लगा है दोस्तों। तो ट्वेंटी एट फरवरी तक आपको मेल सेंड किया है, Ola ने खुद इनिशिएट करके मेल किया है फर्स्ट टाइम, और आपको ट्वेंटी फरवरी तक आपको स्कूटर मिलेगा, या फिर एक दो तीन दिन लेट होगा लेकिन स्कूटर मिलेगा। गाइस मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर आपको स्कूटर मिलेगा तो आप सारी प्रॉब्लम भूल जाओगे। स्कूटर में इतना दम है दोस्तों, इतना ब्यूटीफुल स्कूटर है। जब आप उसको चलाएं चलाएंगे तो आप छः महीने सात महीने जो वेट किया है उसका उसका पेन आप भूल जाओगे दोस्तों। लेकिन साथ ही साथ मैं Ola को बताना चाहता हूँ कि प्रॉब्लम जो कुछ भी प्रॉब्लम फेस करे कस्टमर, ऐसा फेस ना हो, आप अपना स्कूटर चेक करके कस्टमर को दीजिए। तो ये थे मेरे कुछ इशू Ola के कस्टमर्स के बारे में जो बता रहा था इस वीडियो में। आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में। Till then take care, bye.